sameer wankhede का खेल खत्म। सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, मैं हूं रजा और आप देख रहे हैं दोस्तों razagraphy. देश में भाजपा सरकार के द्वारा हिंदू मुस्लिम जबरदस्त तरीके से फैलाया जा रहा है। एक, एक जो है बीज बो दिया गया है, उसे एक नफरती पेड़ खिला है और उस पेड़ की जो शाखाएं हैं अलग-अलग लेवल पे काम कर रही हैं। उसी जहर का पेड़ का वो एक डाली, एक शाखा sameer wankhede, जी हाँ, जिसके जरिए भाजपा सरकार आरएसएस मुस्लिमों पर अटैक करवाती है। जी हाँ, ऐसा shah rukh khan के साथ नहीं, shah rukh khan के बेटे aryan khan के साथ नहीं, पहले कई बार हुआ है। कई एक्टर और एक्ट्रेस सामने आए हैं कि उन्होंने कहा कि sameer wankhede पहले जाल में फंसाते हैं और फिर इनकी पूरी टीम बड़ी रिश्वत लेती है। जी हाँ, nawab malik एक ऐसा नाम, ये जो nawab malik हैं, अब sameer wankhede हिंदू हो या मुसलमान, अगर हिंदू हुआ तो सात जन्म तक नहीं भूलेगा और मुसलमान हुआ तो मरने के बाद ता कयामत कवर में तड़पता रहेगा और nawab malik nawab malik करता रहेगा। जी हाँ, nawab malik ने ऐसे ऐसे चिट्टे खोले कि अब अपनी पूंछ बचाता हुआ नजर आ रहा है। ज्यादा लंबा चौड़ा नहीं बताऊंगा, लेकिन इसमें आपको यह समझाना चाहूंगा कि सरकारी तंत्र और गोदी मीडिया किस तरह से गंदे लेवल पर उतरकर काम करता है। आपको याद होगा और आपको शुरुआत में ही बता दूं कि aryan khan के पास कोई भी ड्रग नहीं मिला, कोई ड्रग वो लेता भी नहीं, लेकिन किस तरह से aryan khan को अरेस्ट किया गया, आप ये समझिए कि हजारों लोग उस क्रूज पार्टी में मौजूद थे, लेकिन गिरफ्तार सिर्फ आठ लोगों को किया गया था और उन आठ लोगों में से सिर्फ तीन लोगों का नाम सबसे ज्यादा आ रहा था और उन तीन लोगों में से सिर्फ फोटो और तस्वीर और टेक्स्ट और टाइटलिंग और ब्रेकिंग न्यूज चल रही थी aryan khan के नाम पर। दोस्तों, किस तरह से आपके दिमाग में shah rukh khan के लिए नफरत डाली गई और क्योंकि shah rukh khan किंग है तो किंग, वो भी मुसलमान, तो कैसे हिंदुत्व के आतंकवादियों को यह बर्दाश्त होगा? तो ये सब कुछ कहां से चल रहा है आप समझ सकते हैं। क्यों? क्योंकि सबका मालिक एक है। भाइयों बहनों, हाँ, दिखाता हूं आपको किस तरह से गोदी मीडिया shah rukh khan को टारगेट कर रहा था। फिर आगे बढ़ेंगे, देखिए इन कुत्तों का भौंकना।
aryan khan ड्रग्स के आरोप में अगली तीन रातें भी पुलिस हिरासत में ही गुजारेगा। आज उनके बेटे को बेल नहीं मिली।
के बेटे आर्यन की जमानत अर्जी को खारिज कर दिया गया है। aryan khan की जमानत अर्जी पर इस वक्त सुनवाई।
Aryan Khan and others have been sent to police custody till 4th of October. Breaking news.
Drugs लेने के आरोप तक की स्थिति नहीं रही, अब ड्रग्स खरीदने और बेचने का भी आरोप लग गया है। आप सोचिए, shah rukh khan का बेटा इतना।
देखा दोस्तों किस तरह से चीख चीख कर, हाथ फेंक फेंक कर, गला फाड़ फाड़ कर shah rukh khan को aryan khan के नाम पर निशाना बनाया गया। लेकिन मजाल है कि shah rukh khan ने कोई भी आकर मीडिया से बात करी हो। shah rukh khan ने फिर भी आकर कुछ किसी से नहीं कहा, बड़े ही शांति से प्यार से बात करी। इसीलिए वो किंग है और किंग हमेशा किंग रहता है। जो आज नकली किंग है, जो किसानों के मारे जाने पर खामोश रहा, मुसलमानों के मारे जाने पर खामोश रहा, किसानों के ऊपर गाड़ी चलवाकर खुश रहा और खामोश रहा, समझिए असली किंग कौन है। बहरहाल sameer wankhede ने फंसाया था और अब sameer wankhede का जब कच्चा चिट्ठा खुला तो पता चला कि ये अंधभक्तों का बाप तो खुद <laughs> अंधभक्तों के साथ धोखा कर रहा है। मतलब ये मुसलमान था, बाद में इसने लव जिहाद <laughs> अब बोलो लव जिहाद, लव जिहाद करके हिंदू महिला से शादी करी और नौकरी पाने के लिए अपना नाम वाम बदल डाला, धर्म भी बदल डाला।
कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं।
भाई नौकरी बड़ी चीज होती है। और फिर नौकरी पाकर ये गोरख धंधे चला रहा था, जिसके बाद nawab malik ने ऐसा नंगा किया कि इसकी सिट्टी पिट्टी गुम हो गई और ये कोर्ट पहुंच गया था sameer wankhede कि भैया मुझे बचा लो, सिक्योरिटी चाहिए। अरे भाई तुम खुद इंस्पेक्टर हो, ncb जोनल के ऑफिसर हो, तुम्हें क्या है कि भाई डर है, क्या बात का डर, सत्यमेव जयते। लेकिन नहीं, क्योंकि ये सत्य था ही नहीं, इसे सत्य से डर था, इसलिए ये पहुंच गया। हम्म। हुआ क्या, इससे पूछा गया अच्छा तुम अगर हिंदू हो तो लाओ अपना सर्टिफिकेट दिखाओ, कोई तो होगा भाई जाति प्रमाण पत्र कुछ तो होगा।
ये फंस गया सीएम।
तो पता चला इसके पास वो भी नहीं है, तो इसने कोर्ट से कहा कि भैया मुझे थोड़ा सा और टाइम दे दीजिए। लेकिन भाई न्यायपालिका कभी गलत न्याय तो करेगी नहीं अपनी, है? अब वही भाई मालेगांव महाराष्ट्र मुंबई की पुलिस हल्की तो है नहीं भाई, न्याय तो न्याय है भाई। हुआ फिर कुछ इस तरह से कि इनका एक्सटेंशन था, ncb में एक्सटेंशन था जो कि 31 दिसंबर 2021 तक था। अब वो एक्सटेंशन के लिए लगातार जोर डाल रहा था कि मुझे एक्सटेंशन मिल जाए और फिर मैं धमाके से बवाल खड़ा करूंगा, अपने मनपसंद शिकार बनाऊंगा और उनको भी फंसा दूंगा। लेकिन इनको एक्सटेंशन नहीं मिला और इनको बाय बाय कहना पड़ रहा है। जी हाँ, ना चाहते हुए भी अब ये घर वापसी, sameer wankhede चलो खड़े खड़े निकल लिए। जी दोस्तों, आपने सही सुना, आपके स्क्रीन पर आज तक का प्रिंट मीडिया का लगा रहा हूं, देख लीजिए अपनी आंखों से। महाराष्ट्र के मंत्री nawab malik के निशाने पर रहे sameer wankhede की ncb से विदाई, नहीं मिला एक्सटेंशन। हम्म, पड़ गया मुंह पर जूता। हाँ, इसीलिए कहते हैं अपने ताकत का गलत इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, सत्यमेव जयते। दूसरी बात, कुछ ऐसे जानवर मौजूद थे सोशल मीडिया पे जो मुसलमानों के खून के प्यासे हैं, वो लगातार ट्वीट कर रहे थे। अच्छा, ऐसा हर इंसान इनके लिए उनका माई बाप और पुजारी और पूजने लायक बन जाता है जो मुसलमान को निशाना बनाए। आपके स्क्रीन पर कुछ ट्वीट लगा रहा हूं, देखिए दोस्तों आपके स्क्रीन पर यह जबरदस्त हीरो बनाया हुआ है भाई साहब, मतलब क्या ही कहें। Power of truth sameer wankhede sir. ये देखिए दोस्तों, इतना ही नहीं, इनके लिए इतनी अंधभक्ति थी क्योंकि इसने मुसलमान पर कार्रवाई कर दी थी कि जैसे सोशल मीडिया पर Twitter पे मास हैशटैग रन करवाए जाते हैं, एक साथ सारे गधों को बोल दिया जाता है चलो इस, चलो चलो उठो, दो दो रुपए मिलेगा, चलो आ, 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 चलो ये हैशटैग पे हाँ ट्वीट करो, चलो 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 इस टाइम रीट्वीट करना है। तो ऐसा ही इनको लालच दिया गया कि देखो आपको मेल करना है sameer wankhede ता, हाँ नौकरी एतन तलवाने के लिए तुम तो मेल तलना है तब तो। देखिए आपकी स्क्रीन पर नफरत, यहां पर आपको मुसलमानों से नफरत समझनी चाहिए कि मुसलमानों से कितनी नफरत है। एक्सटेंशन के लिए पूरी पूरी मेल डाली हुई है, ये देखिए कहां कहां करी गई है वो आप खुद देख सकते हैं। तो ये तो हाल है इनका। इतना ही नहीं दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर एक और न्यूज़ का आपको स्क्रीनशॉट लगा रहा हूं। पता ये चला है आरटीआई अपील से, जो खुद nawab malik ने बताया है कि 16 ऑफिसर्स जो हैं वो करप्शन के चार्जेस को फेस कर रहे हैं। समझ लीजिए sameer wankhede एक नहीं है, कई सारे हैं जिन्होंने बॉलीवुड को निशाना बनाकर बॉलीवुड को बदनाम किया है। आप सोच सकते हो यार, ऐसा कैसे हो सकता है कि सारा बॉलीवुड ही जो है नशेड़ी गंजेड़ी हो, लेकिन ज़बरदस्ती देखिए अंगूर खट्टे हैं, जिनकी औकात नहीं कि बॉलीवुड तक अपने दम पर पहुंच पाएं, वो बैठकर फिर यही करते हैं, पैसा ऐंठते हैं, यही चल रहा है। बहरहाल सत्यमेव जयते, सत्य की जीत हुई चाहे कैसे भी हुई, और भक्तों के मुंह पर जोरदार गू पड़ा। इस रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है, अपनी राय कमेंट में जरूर लिखिएगा। और हाँ, nawab malik एक नहीं है, बहुत सारे ऐसे nawab malik हैं, इसलिए पंगेबाजी नहीं लेने का। चलिए रिपोर्ट शेयर कीजिए। मैं हूं रजा और आप देख रहे हैं razagraphy. जय हिंद।